महा Fraud है। चाइनीज Mobile कंपनी VIVO ने देश के साथ धोखा किया है। Meerut में ऐसा ही मामला सामने आया है। VIVO ने ग्राहकों की प्राइवेसी का बंटाधार कर दिया और देश की आंतरिक सुरक्षा को तार तार करते हुए देश के दुश्मनों को सुरक्षा दीवार में सेंध लगाने का मौका दे दिया। ट्राई के नियमों की धज्जियाँ उड़ाते हुए VIVO Mobile कंपनी ने हजारों Mobile फोन्स की आईएमईआई एक जैसी कर दी। मामले में टेलीकॉम कंपनी से हासिल डेटा से पता चला कि जो आईएमईआई सब इंस्पेक्टर के फोन में चल रहे हैं, वही देश के तेरह हजार तीन सौ सत्तावन अन्य फोन्स में भी चल रहे हैं, जबकि ट्राई का नियम है कि एक Mobile एक आईएमआई नंबर, लेकिन VIVO कंपनी यहां पर महा Fraud कर रही है। इस कंपनी से आपको बचना चाहिए, सावधान रहना चाहिए।
इसमें गहनता से जांच की जा रही है क्योंकि एक Mobile पे एक ही आईएमईआई नंबर का प्रावधान है और यदि एक से एक ही आईएमईआई नंबर एक से ज़्यादा Mobile फ़ोन पे मिलता है तो यह चिंता का विषय है और इसकी जांच की जा रही है कि ये टेक्निकल फॉल्ट है या कोई और गंभीर मामला है।
इसके संदर्भ में थाना मेडिकल पर मुकदमा पंजीकृत कर दिया गया है। साइबर सेल की टीम और मेडिकल थाने की टीम जो विवेचक हैं, संयुक्त रूप से टीम का गठन करके विवेचनात्मक कार्रवाई की जा रही है। इसमें और एक्सपर्ट की जरूरत जो भी पड़ेगी उसको लिया जाएगा और चूंकि ये सिक्योरिटी रिलेटेड मामला प्रथम दृष्टया लग रहा है, इस नजरिए से भी चीजों को देखा जा रहा है। सारे साक्ष्यों को संकलित करके इसमें आवश्यक विधिक कार्रवाई की जाएगी।
चाइनीज कंपनी VIVO की ये हरकत करोड़ों ग्राहकों के साथ धोखा है और देश की सुरक्षा के साथ एक बड़ा खिलवाड़। इस पूरी जांच को करने में पुलिस को पांच महीने का वक्त लगा, लेकिन बहुत सारे खुलासे अभी भी और बाकी हैं। फिलहाल पुलिस इस कंपनी के तार कहां-कहां जुड़े हैं और एक आईएमईआई से हजारों फोन आखिर कैसे चले, इसकी तह तलाशने में लगी हुई है। मैं नरेंद्र, भारत समाचार, Meerut.
नरेंद्र, वाकई एक आईएमआई नंबर से हजारों फोन चल रहे हैं, तेरह हजार तीन सौ सत्तावन के ऊपर चल रहे हैं। ये बड़ा प्रश्न है और अबूझ पहेली है। पुलिस कहां तक पहुंची है इस जांच पड़ताल में और किसे ये जिम्मेदारी दी गई है, कौन देख रहा है इस केस को?
देखिए राहुल, कि इस मामले में जो जांच पड़ताल है वो Meerut की जो साइबर एक्सपर्ट टीम है क्राइम की, वो कर रही है। इसके अलावा जो एडीजी ऑफिस की एक टीम है उसने भी शुरुआती जांच इस पूरे मामले में की थी और उसी ने इस पूरे मामले में ये पता लगाया था कि हजारों फोन ऐसे हैं जिनमें एक ही आईएमईआई चल रहा है जो एक टेलीकॉम कंपनी है जिसकी सिम उस फ़ोन में चल रही थी, उसके ज़रिए ये पता लगा, क्योंकि जो VIVO कंपनी है उसने तो अपना पल्ला झाड़ लिया था, कोई सेटिस्फैक्ट्री जवाब भी पुलिस को नहीं दिया था।
ओके। अच्छा।
तो मुकदमा दर्ज हो गया है मेडिकल कॉलेज में और साइबर एक्सपर्ट की टीम और इसके अलावा जो Meerut पुलिस की टीम है वो इस पूरे मामले में संयुक्त रूप से जांच को और आगे ले जा रही है और एक एक नंबर को तलाश रही है, एक एक फ़ोन को तलाश रही है जिसमें सेम आईएमईआई चला है। ट्राई के नियम ये कहते हैं कि एक फ़ोन में एक यूनिक नंबर होगा जो आईएमईआई नंबर होगा, जिस तरीके से किसी व्यक्ति का कोई यूनिक आधार कार्ड होता है उसका नंबर होता है, उसी तरीके से फ़ोन की पहचान कि, कि वो फ़ोन किसका है, किस कंपनी का है और उसकी डिटेल्स क्या है, ये केवल आईएमईआई के जरिए ही पता लगता है।
बिल्कुल।
तो एक तरीके से आप ये मान कर चलिए कि अगर ऐसा कोई कंपनी कर रही है तो पूरे देश की पुलिस के लिए, सेना के लिए, सुरक्षा के लिए एक बड़ा खतरा पैदा कर रही है। ऐसे में अपराधियों का पता नहीं लग पाएगा जो इस तरीके के आईएमईआई के फ़ोन यूज करेंगे। इसके अलावा जो देश के द्रोही लोग हैं, जो आतंकवादी हैं, वो भी इन फ़ोन्स का इस्तेमाल करेंगे और पता नहीं लग पाएगा कि इनको यूज करने वाले कौन लोग हैं। तो ये एक बहुत बड़ा खतरा है देश के ऊपर और इसकी जो शुरुआत है जांच की वो एडीजी Meerut के द्वारा की गई थी, जो अब कंप्लीट हुई है और एक कदम आगे चलकर किसी मंजिल तक पहुंची है। लेकिन अब ये पूरा मामला जब तक जो सुरक्षा एजेंसियां हैं केंद्र की उन तक नहीं जाता तब तक मैं नहीं समझता कि इसमें कुछ और डेवलपमेंट हो पाएगा, क्योंकि हर जांच टीम के एक दायरे तय हैं।
अच्छा।
जैसे Meerut की पुलिस है वो ज़्यादा से ज़्यादा जोन में या UP में जांच कर सकती है, लेकिन जो फ़ोन मिले हैं वो पूरे देश में रन कर रहे थे एक ही आईएमईआई से। तो ये एक बड़ा सवाल है।
नरेंद्र प्रताप, चूंकि
ऐसे में कंपनी को ब्लैक लिस्टेड करना कर देना चाहिए तत्काल।
हाँ,
ये ये एक बहुत बड़ा सवाल है। केंद्र सरकार को चाहिए कि इस Mobile कंपनी को तत्काल रूप से ब्लैक लिस्टेड कर दे और इसकी जो फोन चाहिए पूरे देश में।
ये आपका सुझाव बहुत अच्छा है। बिल्कुल नरेंद्र, लेकिन मैं जानना चाहता हूं जो VIVO का ये महा Fraud आपने उजागर किया पूरे प्रदेश के सामने, पहला केस कैसे पता चला आपको, ये जानकारी कैसे हुई?
एडीजी ऑफिस में एक सब इंस्पेक्टर हैं जो क्लर्क के रूप में काम करते हैं, उनका नाम आसाराम है।
हम्म।
2017 में उन्होंने एक VIVO का फ़ोन खरीदा था। 2019 सितंबर में उस फ़ोन की डिस्प्ले टूट गई। उन्होंने ऑथराइज VIVO के सर्विस सेंटर से वो फ़ोन रिपेयर कराया। जब वो फ़ोन वापस आया तो उसमें तमाम तरह के एरर आने लगे। पता किया तो ये मालूम पड़ा कि जो आईएमईआई उनके फ़ोन में फ़ोन खरीदते वक्त था वो अब नहीं है, वो बदल चुका है। और जब ये पता किया गया कंपनी के द्वारा उनको ये शिकायत की गई VIVO को कि इस इस तरीके से ये आईएमईआई।
इस विस्तार से जानकारी के लिए आपका नरेंद्र प्रताप बहुत शुक्रिया। लेकिन अब आगरा चलते हैं। आगरा में मौत की छलांग कुछ लड़के लगा रहे हैं, वो भी आपको दिखाते हैं। मौत की छलांग लगाते ये वीडियो भारत समाचार के हाथ लगा है। ये।